नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस यूटूब चैनल जीवन जीने की कला में आएए आज के इस वीडियो के श्टार्ट करते हैं इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे हम सभी अरवेद की ऐसी और शरी के बारे में जो शरीर को जवान बनाएगी शरीर में स्फूर्ती भरेगी शरीरिक शक्ती बढ़ाएगी लिवर को मजबूती देगी आँखों से चस्मा हटाने में मदद करेगी हाट और किड़नी को सुरक्षित रखेगी साथी साथ अजिन्ड, टीवी, छाती में जलन, पागलपन, अतिसार, वमन, मिर्गी, दमा, पेट में कीडे, कुष्ट रोग, विश्विकार, और समय बालों का सफेद होना, आखों के रोग और साथी साथ बुद्धी वर्धक होने के साथ ये बहुत कमाल के उश्यद ही है तपश्विंई इन सभी नामों से जाना जाता है, और आपके एरिया में किस नाम से जाना जाता है, आप कमेंट्स के माध्यम से लिख फेजिए ताकि अन्य लोगों को भी इस बारे में पता चल सके, आइए अब बात करते हैं इसके संबंध में मुत्र जनक होने और मुत्र म आप बने रहेंगे तो आपको डेफिनिटले अच्छी जानकारी मिलेगी गुरक मुंदी के चार ताजे फल तोड़ लीजिए और भली प्रकार से चबाईए और दो घुट पानी के साथ इसे पेट में ले लीजिए यानि कि उतार लीजिए पी लीजिए एक वर्ष तक ऐसा कि और आखों की समस्या कभी नहीं होगी आखों की रोशनी कभी नहीं जाएगी गुरक मुंदी की एक घुड़ी प्रती दिन साबूत निगलने से कई सालों तक आख लाल नहीं होती है इसके पत्ते पीश करके मलहम की तरह लेप करने से नारू रोग इसे बाल रोग भी कहते है यह रोग गंदा पानी पीने से होता है यह नश्ट हो जाता है इसके लिए बहुत अच्छे और शदी है गुरक मुंडी और सूठ दोनों का चूण बराबर मात्रा में गर्म पानी से लेने से आमवात की पीड़ा दूर हो जाती है गुरक मुंडी चूण घी शहद को मिला करके सुबह शाम अगर आप लेते हैं तो इससे वात रोग समाप्त हो जाते हैं वात रोग में जैसे की आपके शरीर में जो दर्द की शिकायत रहती है वो दूर हो जाती है कुष्ट रोग होने पर गुरक मुंडी का चूण और नीम की च्छाल मिला करके काड़ा तयार करना चाह है इससे कुष्ट रोग दूर होता है गले के लिए यह बहुत फायदे मंद है यह आवाज को मिठा बनाती है तो इसलिए भी इसका प्रयोग कर सकते हैं गुरक मुंडी का सुजाक प्रमेह इत्यादी धात रोग में सरवाधिक सफल प्रयोग कर सकते हैं आप फोडे फुनसी या खुजली हो तो गुरक मुंडी के बीजों को पीस करके उसमें बराबर मातरा में शक्कर मिला करके रख लीजे और एक बार प्रती दिन दो चमच ठंडे पानी से लीजे इन सभी बिमारियों में यह फायदे मंद होगी इस चुन को लेने से शरीर में स्फूर्ती बढ़त इससे दिल, दिमाग, लिवर बहुत शक्ति शाली होता है गुरक मुंडी का कारा बना करके प्रियोक करने से पत्री की समस्या दूर हो जाती है पिलिया के मरीजों के लिए यह काफी अच्छी ओशरी है गुरक मुंडी के पत्ते तथा इसकी जड़ को पीस करके गाई के दू दूद के साथ सेवन करता है तो उसका शरीर मजबूत हो जाता है गुरक मुंडी का सेवन शहद, दूद और मठे के साथ आप कर सकते हैं गुरक मुंडी का प्रियोग बवासीर में बहुत अच्छी और शदी के रूप में कारिय करता है गुरक मुंडी की जड़ की छाल निक में तथा कंठ माल की गाठों में लगाने से बहुत जादा लाभ होता है पेट के किड़ों में भी इसकी जड़ी का पूर्ण प्रयोग किया जाता है इससे निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा गुरकमुंडी एक ऐसी ओशद है जो आखों को जरूर शक्ति देती है अनेक बार अनुभव किया गया है अरवेद में गुरकमुंडी को रासायन कहा गया है इसलिए अरवेद के नुसार रासायन का अर्थ है वह ओशदी जो शरीर को जवान बनाए रखे अब आये जान लेते हैं गुरकमुंडी से आप ओशदी कैसे बनाएंगे गुरकमुंडी का पौधा यदि यह कहीं भी आपको मिल जाए तो इसे जड़ सहित उखार करके ले आईए जड़ को छोड़ना नहीं है ध्यान रखिए इसकी जड़ का चुन बना करके आधा आधा चमवच सुबह शाम आपको दूद के साथ प्रयोग करना है बाकी के पोधे का पानी मिला करके रस निका बाजार में यानि कि पंसारी या कंठालिया की दुकान पर जाएंगे तो साभूत पोधा या जड़ नहीं मिलेगी आपको केवल इसका फल मिलेगा वह प्रयोग करें 100 ग्राम गोरक मुंडी लाकर के पीस लें बहुत आसानी से पीस जाती है ये इसमें 50 ग्राम गुड मिला लें कुछ बुंद पानी मिला करके मटर क्याकार की गोलियां बना लें यह काम अगर आप लोहे की कडाहिस से करेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि उसमें आयरन भी मिल जाएगा अगर न मिले तो पीतल की ले लें यदि वह भी न मिले तो ऐलुमेनियम की ही ले ले जब पानी लगभग 300 ग्राम बचे तब छान लीजे साथ में ठंडी होने पर दबा करके निचोड लीजे इस पानी को मोटे तले की कडाही में डाल दीजे उसमें 100 ग्राम गुड कुट करके मिला करके धीमियाच पर पकाईए जब शहद के समान गाढ़ा हो जाए तब आग बंद कर दीजे जब ठंडा हो जाए तो देखिए कि काफी गाढ़ा हो गया है यदि कम गाढ़ा हो तो थोड़ा सा और पका लीजे फिर ठंडा होने पर इसमें 100 ग्राम बारिक पीसी हुई गोरक मुंदी डाल करके मिला लीजे इसके बाद 50 ग्राम चीनी या मिश्री में 10 ग दरा सा देशी घी लगा करके मटर के आकार की गोलियां बना लेनी है नहीं तो हाथ में चिपकेगा गोली बना करके चीनी इलाइची वाले पाउडर में डाल देना है ताकि गोली सुगंधित हो जाए तीन दिन चाया में सुखा करके प्रियोग करना है इलाइची के वल खु प्रियोग करके अनुभव करेंगे और अनुभव करने के बाद कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताईएगा आखें आपके ठीक होंगी ये कोई हैरानी की बात नहीं है परिश्रम से आपको ठकावट भी महसूस नहीं होगी अगर आप मेहनत करते हैं पूरे दिन तो भी नहीं सताएंगे जिन्हें पेशाप कम आता है या शरीर के किसी हिस्से से खून गेरता है तो ठंडे पानी से इसे दीजिए इतनी सुरक्षित है कि गर्वती को भी आप दे सकते हैं ध्यान रखें दो से चार दिन में कोई लाब नहीं होगा लंबे समय तक इसको लेना होगा आयरुवेदिक औश्यधियों के साथ पेसेंस रखना पड़ता है गोली को अच्छे से सुखाना होगा नहीं तो अंदर से फफुन्द लग जाएंगे इस बात को ध्यान रखें ये पाचन शक्ति को बढ़ाती है इसलिए भोजन समय पर खाएं चाय पी करके भूग को खत्म करना होगा और जिनको लगता है कि अब जीवन में बिमार होने लगे हैं समस्या आने लगे हैं उन्हें एक बार इसका सेवनी इस प्रकार से कर लेना चाहिए बहुत सी बिमारियों से बच जाएंगे ये आज की वीडियो रही ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक् पिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे फिलाल आज के इस वीडियो में इतना ही विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ तब तक आप सभी खुश रहें स्वस्त रहें धन्यवाद नमस्कार दो तो